आप लोगों का सबसे बड़ा सवाल ये है कि हम blogger website तो बना लिए, लेकिन उसके ऊपर हमें traffic नहीं मिल रहा है। अगर आप हमारे website को देखोगे तो ये website हमने आपके सामने बनाया था। PC Grabber जो चैनल है, इसका playlist A to Z website making का सबसे पहला वाला वीडियो पे आपको दिखने के लिए मिल जाएंगे। ये website हमने आपके सामने बनाए थे और इसके पोस्ट के पेज व्यू की बात करो तो यहाँ पे मुझे ऑर्गेनिक traffic मिल रहा है। अगर मैं आपको दिखाऊँ, यहाँ पर सात पोस्ट पब्लिश है। स्टेटस के अंदर जाके यहाँ पर देख सकते हैं डेली के दो सौ के आसपास traffic मुझे मिल रहा है। अगर हम यहाँ पे आपको बताया रियल टाइम करके मोर अबाउट this blog के ऊपर क्लिक करेंगे एंड नीचे की तरफ सबसे पहले देखोगे यहाँ पर गूगल से हमें traffic मिल रहा है। भाई इधर उधर से नहीं, गूगल से ही मिल रहा है। अगर आप और भी नीचे आओगे यहाँ पर क्रोम से कितना मिल रहा है और कौन से कंट्री से कितने कितने मिल रहे हैं, ये सारे चीज आपके सामने है। As it is United States जो है, श्रीलंका, नेपाल से भी हमें traffic मिल रहा है। अब ये सारे चीजों के ऊपर आपको काम करना है। बेसिकली सबसे सच्ची बात मैं आपको बता देता हूँ, ये जो website आप लोग देख रहे हैं ये बस डेमो वर्जन में मैंने आपको दिखाने के लिए, सिखाने के लिए बनाया था। और सच कहूँ तो इस website के ऊपर मैं उतना ज्यादा काम नहीं कर पाता हूँ, इसी वजह से इसके अंदर उतना ज्यादा पोस्ट नहीं है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ, backlinks बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। जो blogger के ऊपर website बनाते हैं खासकर वो लोग backlinks को भूल जाते हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे, हमने सर्च कर लिया best screen recorder for Android and यहाँ पे सबसे पहला वाला जो पोस्ट है इसका हम लोग देखेंगे और नीचे वाला जो पोस्ट है नीचे से एक पोस्ट लेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, नीचे जाएंगे, एकदम नीचे जाएंगे, नीचे से एक पोस्ट को लेंगे, यहाँ से एक पोस्ट को लेंगे। यहाँ पर देखिए एक पोस्ट का लिंक को हम कॉपी करेंगे। लिंक को कॉपी करने के बाद हम जाएंगे बैकलिंक चेकर के ऊपर एंड यहाँ पे इस लिंक को डाल देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर चेक बैकलिंक के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे गाइस यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग में आपको टाइम लगेगा। यहाँ पर देखिए जीरो बैकलिंक है। अब मजे की बात मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बिल्कुल नीचे वाला पोस्ट का लिंक है। गूगल के ऊपर जो सर्च रिजल्ट है इसका नीचे वाला जो पोस्ट है, ये नीचे जितने मतलब नीचे जो पोस्ट आया था इस नीचे से हमने एक पोस्ट का लिंक को कॉपी करके यहाँ पे बैकलिंक चेक किया तो हमें मिला जीरो बैकलिंक। अब सबसे ऊपर वाला पोस्ट जो है उसका लिंक कॉपी करेंगे, यहाँ पे कॉपी किया एंड यहाँ पे इसको दोबारा चेक करेंगे। नया वाला लिंक को हम यहाँ पे डालेंगे, इसको डिलीट करेंगे एंड नया वाला लिंक जो है उसको पेस्ट करेंगे। अब देखिए चेक बैकलिंक के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे वेरीफाइंग में थोड़ा सा टाइम लेगा। अब मजे की बात आप लोगों के सामने है, देखिए यहाँ पर चौदह बैकलिंक है। तो जो लोग आपको बताते हैं बैकलिंक उतना ज्यादा रोल नहीं निभाते हैं आपके blogger पोस्ट को रैंक करने में, तो ये गलत बात होगा, क्योंकि बैकलिंक आपके सामने रिजल्ट है भाई, बैकलिंक बहुत ज्यादा रोल निभाते हैं। तो इस केस पर आप क्या कर सकते हैं, आपको बैकलिंक बनाना होता है। आप अपने blogger website के लिए फ्री में कैसे बैकलिंक बनाओगे, बैकलिंक बनाने के लिए सबसे पहली चीज आपको ध्यान में रखना है, जहां से आप बैकलिंक बना रहे हो उसका अथॉरिटी जो है वो अच्छा खासा होना चाहिए, बहुत ही हाई अथॉरिटेड होना चाहिए और साथ ही साथ वो जो है बहुत पुराना एक ट्रस्टेड website होना चाहिए जहां से आप बैकलिंक जनरेट करते हो। ऐसे आपको गूगल के ऊपर आके बैकलिंक जनरेटर करके सर्च नहीं करना है। यहाँ पे बहुत सारा website आ जाएंगे, लेकिन इनमें से ज्यादातर केस में आपको कोई सुविधा नहीं मिलने वाला। तो मैं आपको ऐसे टॉप तीन चार website बताऊंगा जहां से आप फ्री में बैकलिंक बना सकते हो अपने blogger website के लिए, जो आपके लिए मतलब बहुत ही कमाल के होने वाले हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊंगा PC Grabber चैनल जो है आप लोग बहुत ज्यादा प्यार, बहुत ज्यादा सपोर्ट दिखा रहे हैं, लेकिन दुख की बात यह है गाइस, आप लोग ना यहाँ पर वीडियो तो देखते हो, यहाँ पर नीचे की तरफ अगर मैं दिखाऊं वीडियो आप लोग देखते हो 76 लोग वीडियो देख के चले जाते हैं, बस 23% लोग सब्सक्राइब करते हैं। तो आप लोगों के पास रिक्वेस्ट है गाइस, सब्सक्राइब करो, हमें मोटिव करो ताकि हम अपने आठ साल के यूट्यूब और ब्लॉगिंग के जो एक्सपीरियंस किए हैं वो जीरो से लेकर लास्ट तक एज it is आपके साथ शेयर कर पाऊं। और make sure guys A to Z website making और यूट्यूबर बनने के लिए जो प्लेलिस्ट है इस चैनल का प्लेलिस्ट कुल मिलाकर एक बार चेक कर लेना। तो बैकलिंक बनाने के लिए सबसे पहला वाला जो वेबसाइट आपके साथ शेयर करने वाले हैं वो है क्योरा। अब क्योरा के ऊपर अगर आप आते हो तो यहाँ पे आपको, यहाँ पर देखिए मैं कोई भी लिंक हाइड नहीं करूंगा, आपके सामने होगा। तो ये जो वेबसाइट है आप गूगल के ऊपर जाकर सर्च करके इसके ऊपर आ सकते हो और यहाँ पे आने के बाद आप गूगल का आपके जो जीमेल अकाउंट है उससे आप लॉगिन कर सकते हो। ऐसी कोई बात नहीं है अब जिस जीमेल से ब्लॉगिंग अकाउंट बनाए हैं उसी जीमेल से आपको लॉगिन करना है, ऐसी कोई बात नहीं है। आप दूसरा जीमेल से भी यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। जैसे गाइस आप लोग इसके ऊपर लॉगिन हो जाओगे उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसे डैशबोर्ड दिखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको थोड़ा सा सेटअप कर लेना है, कोई सा भी एक कैटेगरी यहाँ से आप लोग चूज कर लो। उसके बाद आपके जिस कैटेगरी से आपके ब्लॉग है उसी कैटेगरी से अगर आप सिलेक्ट करते हो तो ही आपके लिए बेहतर होगा। यहाँ पे कम से कम आपको चार सिलेक्ट करना है, यहाँ पे बहुत सारा है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पर देखिए फॉलो, यहाँ पर जो बटन है मोर टॉपिक टू कंटिन्यू, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, डन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपके सामने आपके अकाउंट क्रिएट हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर कमाल की बात मैं आपको बता देता हूँ, ये जो वेबसाइट है ना ये बहुत पुराना है और इतना ट्रस्टेड है मैं आपको बता नहीं सकता। तो अगर आप क्योरा के डोमेन अथॉरिटी को चेक करना चाहोगे तो यहाँ पे आपको इसको कॉपी कर लेना है और मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर हम लोग उसको डाल देंगे। एंड यहाँ पे डालने के बाद चेक अथॉरिटी के ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपके सामने दिखने के लिए मिल जाएंगे ये कितना बेहतरीन डोमेन है। यहाँ पे पी ए डी ए आपको दिखने के लिए मिल जाएंगे, बहुत ही कमाल के डोमेन है। कितना क्लिक्स है, कितना रैंक में पोजीशन है, वो सारे के सारे दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए सारे जो है आपका कीवर्ड के ऊपर ये टॉप पोजीशन पे रैंक करते हैं। इसके अंदर traffic कितना आते हैं वो सारे के सारे चीज यहाँ पे आपको दिखने के लिए मिल जाएंगे। बेसिकली हर एक डोमेन को आप लोग ऐसे चेक कर सकते हो, जिसके बारे में मैं और डिटेल में नहीं जाऊंगा। तो यहाँ पे आपको वेबसाइट के ऊपर आने के बाद अब यहाँ पे आपको करना क्या है, बेसिकली देखिए, बेसिकली यहाँ पे देखिए आप लोग एक यहाँ पे कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं या फिर कोई भी क्वेश्चन का आप लोग आंसर कर सकते हैं और कोई भी पोस्ट बना सकते हैं। तो बेसिकली आप लोग यहाँ पे पोस्ट के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे पोस्ट के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको से समथिंग के एक ऑप्शन दिखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको कुछ लिखना है तो यहाँ पे अब क्या लिखोगे, तो आपके blogger website के ऊपर आना है। यहाँ पे आपको एक पोस्ट को ओपन कर लेना है। जैसे गाइस इस पोस्ट को हम लोग ओपन कर लेते हैं, यहाँ पर हमारे पोस्ट के कुछ हिस्से को, जैसे कि इस वाले हिस्से को यहाँ पर हम लोग कॉपी करेंगे एंड यहाँ पे आगे ना उसको ऐसे पेस्ट कर देंगे। उसके बाद एंटर दबाएंगे एंड यहाँ पे थोड़ा सा लिखेंगे। अब थोड़ा सा क्या लिखेंगे, हम थोड़ा थोड़ा सा ही लिखेंगे, उतना ज्यादा नहीं लिखेंगे। तो आपके हिसाब से यहाँ पे कुछ ऐसा लिखना चाहिए ताकि लोगों को कोई मीनिंग पता चले। लोग एक दो क्लिक अगर नहीं करेंगे तो ये कोई काम पे नहीं आएगा। अगर आप मुझसे पूछोगे इन सारे वेबसाइट जो मैं आपके साथ रिव्यू कर रहा हूं, इन सारे वेबसाइट के ऊपर कितना traffic है, तो मैं आपको बता देता हूं, आप गूगल के ऊपर जाके भी चेक कर सकते हैं, इसके ऊपर मिलियन में traffic है। तो यहाँ पे पेस्ट कर देना है। जैसे गाइस आप लोग पेस्ट कर देते हैं, यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन दिखने के लिए मिल जाएंगे। आप चाहे तो कोई भी यहाँ पर टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये सारी चीज होने के बाद आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे आप लोग करोगे और एक चीज जैसे कि यहाँ पे डालोगे रीड मोर, जैसे यहाँ पे डाल देते हैं उसके बाद आपको यहाँ पे आपका लिंक देना है। ये जो पोस्ट हमने मतलब इस पोस्ट के बारे में डाले हैं इसका लिंक को हमें कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे ना उसको डाल देना है, या फिर अगर आप यहाँ पे नहीं डालते हो तो यहाँ पे ना आप ये लिंक के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर एंटर लिंक के ऊपर क्लिक कर सकते हो एंड यहाँ पे ऐड के ऊपर क्लिक कर देना। जैसे गाइस ऐड के ऊपर क्लिक कर देते हैं यहाँ पर आपको रीड मोर के ऊपर लिंक आ जाते हैं। अगर आप ये नहीं चाहते हैं यहाँ पर हाइफन लगा के भी यहाँ पर लिंक डाल सकते हैं। जैसे लिंक आप लोग डालोगे यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग आपके सामने दिखने के लिए मिल जाएंगे एंड आपके सामने कुछ ऐसे दिखने के लिए मिल जाएंगे। अब आप लोग क्या करोगे, बेसिकली आपको पोस्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे गाइस पोस्ट के ऊपर क्लिक कर देते हो और मेक श्योर यहाँ पे एवरीवन रहे, तो पोस्ट के ऊपर क्लिक कर देते ही आपके सामने ये पोस्ट हो जाएंगे एंड यहाँ पे कुछ ऐसे दिखाएंगे। तो ये आपके एक बैकलिंक बहुत ही हाई जनरेटेड बैकलिंक हो चुका है। यहाँ पर देखिए वन व्यू आ चुका है एंड अपवोट जितना ज्यादा होगा आपके पोस्ट का रीच उतना ज्यादा बढ़ेंगे। और इससे कमाल की बात मैं आपको पूछूं तो इस रिलेटेड कोई भी अगर गूगल के ऊपर भी सर्च करते हैं तो ये क्यूरा के अंदर अगर उसका सवाल का आंसर आप कर देते हैं तो यहाँ पे वो दिखाएंगे, मतलब गूगल सर्च से भी आपको यहाँ पे traffic मिलने वाले हैं। ये एक बहुत ही बेहतरीन चीज है गाइस, मैं आपको बता सकता हूँ। तो बेसिकली ये आपकी पहले वेबसाइट थे, इसके बारे में डिटेल में अगर आप लोग वीडियो चाहते हैं कैसे सेटअप करना है और यहाँ पे ना आप लोग पैसे भी कमा सकते हो, इसके अंदर इनकम भी होते हैं। तो इन सारे चीजों के ऊपर अगर आप डेडिकेटेड वीडियो चाहते हो कमेंट करके मुझे जरूर इन्फॉर्म करना। देखिए अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ तो यहाँ पे मोनेटाइजेशन के एक ऑप्शन दिखने को मिलते हैं, मतलब इसके अंदर भी आप मोनेटाइज कर सकते हैं, ऐसे पोस्ट डाल के या फिर कोई भी किसी का ऐसे मतलब सवाल के आंसर करके ना आप यहाँ से पैसे कमा सकते हैं। देखिए कितना यहाँ पे व्यू मिलते हैं एक एक पोस्ट के ऊपर, बहुत ज्यादा रिच मिलते हैं भाई। इसके ऊपर आप लोग पूछो ही मत, पूछो ही मत, बहुत ज्यादा रिच मिलते हैं। अगर आप यहाँ पे your content and stats के ऊपर क्लिक कर देते हो, यहाँ पर आपके डैशबोर्ड ओपन हो जाएंगे। आपने जितने भी कंटेंट इसके अंदर डाले थे वो बेसिकली सारे के सारे कंटेंट यहाँ पे आपको लोडिंग हो जाएंगे एंड उसके बाद आपको दिखा जाएंगे। तो बेसिकली मैं आपको एक चीज कह सकता हूँ, वीडियो को ध्यान से देखना, ये आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाले हैं। अब उसी के साथ हम जाएंगे नेक्स्ट वेबसाइट के ऊपर जिसका नाम है लिंक्डइन। ये वेबसाइट के बारे में आप लोग यूट्यूब के ऊपर ऐड भी देखे होंगे। तो ये वेबसाइट भी काफी कमाल के है और बहुत ही पुराना है, इसका अथॉरिटी भी काफी हाई लेवल की है। तो बेसिकली यहाँ पे आपको अकाउंट बनाने पड़ते हैं। अगर आप चाहते हैं गूगल के द्वारा यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं, कंटिन्यू विद गूगल के ऊपर क्लिक करके। जैसे यहाँ पे कंटिन्यू करोगे आपके सामने कुछ ऐसे डैशबोर्ड आ जाएंगे एंड यहाँ पे ना आपको अपने कंट्री देना है और डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे डालना है। नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देते हो, यहाँ पर आपका मोस्ट रिसेंट जॉब टाइटल यहाँ पर दे सकते हो या फिर I am a student ये भी डाल सकते हो। यूनिवर्सिटी वगैरह वगैरह सब कुछ यहाँ पे डाल सकते हो। I am not student करोगे तो यहाँ पे जॉब डाल सकते हो। तो यहाँ पे blogger डाल दिए, उसके बाद एम्प्लॉयमेंट टाइम यहाँ पर पार्ट टाइम सेल्फ एम्प्लॉयड यहाँ पे डाल सकते हो। मोस्ट रिसेंट कंपनी यहाँ पे कुछ भी डालो, जैसे कि आप कुछ भी नाम दे दो, कुछ भी का मतलब अपने कंपनी का नाम दे देना, अपने वेबसाइट का नाम आप लोग दे सकते हो। उसके बाद कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देते हैं आपके सामने ये थोड़ा सा लोडिंग हो जाएंगे एंड यहाँ पे आपके सामने इसे फिनिश दिखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे कि आप लोग फिनिश के ऊपर क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर देखिए आपके सामने कुछ ऐसे नज़ारे दिखने के लिए मिल जाएंगे। अब क्या करोगे, यहाँ पे बेसिकली ये जो चीज है स्टार्ट ए पोस्ट, यहाँ पर आपको दिखने के लिए मिल जाएंगे, इसके ऊपर आप लोग क्लिक कर सकते हो या फिर राइट आर्टिकल, इसके ऊपर आप लोग क्लिक कर सकते हो। तो जैसे यहाँ पे आप लोग क्लिक कर देते हैं वैसे ही एक डैशबोर्ड खुल जाएंगे एंड यहाँ पे भी आपको उसी तरीके से जैसे मैंने आपको पहले बताया था उसी तरीके से इसके अंदर पोस्ट कर देना है। और यहाँ पर भी आपको वो सारे चीज सारे टूल दिखने के लिए मिल जाएंगे, लिंक लगाने की वो सारे के सारे चीज। जैसे यहाँ पे आप लोग पेस्ट करोगे उसके बाद ना पोस्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए लोडिंग प्रीव्यू, यहाँ पर भी आपको प्रीव्यू दिखने के लिए मिल जाएंगे। काफी कमाल के यहाँ पर आपको ये सर्विस प्रोवाइड करेंगे। लेकिन वीडियो को अगर स्किप करोगे बहुत सारा चीज आप लोग मिस करोगे, आपको ध्यान से देखना है, नहीं तो आप बहुत कुछ स्किप कर दोगे। तो ये भी छोड़ देते हैं। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, बेसिकली इसके बाद हम नेक्स्ट वेबसाइट के ऊपर जाएंगे जो कि आते हैं मीडियम की तरफ से। ये वेबसाइट भी काफी कमाल के हैं और इसका अथॉरिटी एक बार चेक करना, इसका डीआरपी चेक करना काफी कमाल के हैं। मैं आपको चेक करके ही एक बार बता देता हूँ। यहाँ पर डाल देते हैं, उसके बाद चेक अथॉरिटी के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखना कितना आते हैं डोमेन अथॉरिटी, आप लोग देख लेना। यहाँ पर 95 आ रहा है, 5.7 मिलियन ranking कीवर्ड्स है यहाँ पर, और इसके ऊपर ना एक परसेंट का स्कैम स्पैम स्कोर है। मतलब आप लोग समझ सकते हो। डीए देखो, इसका डीए देखो गूगल के ऊपर 100 डीए है। तो ये काफी कमाल का है। बेसिकली अगर हम यहाँ पे बात करें तो कुछ इस तरीके से आप लोग जो है मीडियम के ऊपर आप लोग यहाँ पर भी कुछ कर सकते हो। जैसे कि अगर हम गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करें तो यहाँ पे ना आपको वही सीन गूगल से यहाँ पे साइन अप करना होता है। जैसे गूगल से साइन अप कर लेते हैं तो आपके सामने ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा एंड लोडिंग लेने के बाद ना ये ओपन हो जाएंगे एंड ये जैसे ही ओपन हो जाते हैं आपके सामने पूरा डैशबोर्ड ओपन हो जाएंगे। आप लोग समझ जाओगे, मैं आपको बेसिकली समझा देता हूँ। यहाँ पर पहली दफा थोड़ा सा लोडिंग में टाइम ही आपको लगा सकते हैं एंड यहाँ पे आपको टेक्नोलॉजी वगैरह कुछ कुछ यहाँ पे ऐड करना होता है। यहाँ पे आप लोग साइंस वगैरह यहाँ पर से इंटरेस्ट और कुछ आपको ऐड करना होगा, जैसे कि एंड्रॉइड हो गए। कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे ना आपको continue with a free account इसके ऊपर आप लोग क्लिक कर सकते हो। जैसे गाइस यहाँ पे आप लोग क्लिक कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर ना आप क्या करोगे, बेसिकली ये देखो लोगों ने पोस्ट करके रखे हैं थर्टी अगस्त को, यहाँ पर देखो सितंबर एक को, और यहाँ पर लोग वेरीफाई भी होते हैं, ठीक है, ये चीज भी ध्यान में रखना। तो आप क्या करोगे, बेसिकली आपको ऊपर राइट दिखने के लिए मिल जाएंगे, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देते हैं वही सीन आपको यहाँ पे दिखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पर भी आप लोग टाइटल वगैरह डाल सकते हो, जैसे कि हम यहाँ पे हमारा पोस्ट का एक टाइटल दे देते हैं, उसके बाद एंटर दबाएंगे, टेल your story, यहाँ पे आपको स्टोरी डालना है एंड यहाँ पे ना आप पिक्चर वगैरह बहुत कुछ डाल सकते हो, एम्बेडेड कोड भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे हमने देखो यहाँ पर कुछ डिस्क्रिप्शन दे दी है। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिंक डालेंगे। जैसे कि यहाँ पर लिंक के ऊपर अगर हम चाहे तो क्लिक कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और अगर आप वो नहीं चाहते हो, यहाँ पर अगर आप लिंक डालते हो तो भी यहाँ पर काम चल जाएंगे। तो अगर आप चाहते हो रीड मोर लगाना, आर ए डी, जैसे कि हमने रीड मोर लगा दिया, उसके बाद यहाँ पर देखिए ये लिंक ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर ना हम लिंक डाल देंगे। जैसे ही यहाँ पर लिंक डाल देते हैं, ये रीड मोर के ऊपर ये लिंक ऐड हो चुके हैं। पब्लिश के ऊपर जैसे गाइस क्लिक करोगे आपके पोस्ट जो है वो बेसिकली पब्लिश हो जाएंगे एंड इजीली तरीके से आप यहाँ पे एक टॉपिक चूज करना है, जैसे कि यहाँ पर कुछ भी टॉपिक आपको डालना है। तो यहाँ पे हमने डाल दिया एंड्रॉइड फोटो एडिटर। यहाँ पर पब्लिश के ऊपर जैसे क्लिक कर देंगे पब्लिशिंग स्टोरी कुछ ऐसे दिखाएंगे एंड कुछ इस तरीके से आपका जो पोस्ट है वो बेसिकली पब्लिश हो जाएंगे। जैसे गाइस लोग रीड मोर के ऊपर क्लिक करेंगे आपके वेबसाइट के ऊपर वो लोग पहुंच जाएंगे। तो ये बहुत ही कमाल की चीज है। अब सबसे टॉप चीजों के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियो को ध्यान से देखना और अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज गाइस PC Grabber आपको आठ साल के एक्सपीरियंस एज it is बताते हैं। मेक श्योर गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें, मोटिव करें। तो आपके लिए जो कमाल के वेबसाइट है उसके ऊपर जाएंगे वो है रेडिट। अब रेडिट के बारे में मुझे बताने की जरूरत नहीं है गाइस। रेडिट एक ऐसा वेबसाइट है इंटरनेशनल मार्केट के ऊपर। ये जो वेबसाइट है हर एक टॉपिक को लेकर, हर एक, चाहे वो मूवीज की हो, टेक्नोलॉजी के हो, न्यूज की हो, खाना वाना कुछ भी हो, सारे टॉपिक को लेकर इस वेबसाइट के ऊपर पोस्ट की जाती है। मैं आपको उतना डीपली नहीं जा रहा हूं, मैं गूगल के सर्च रिजल्ट के ऊपर से कुछ आपको यहां पर डेटा देने की कोशिश कर रहा हूं। यहां पर देखो, Reddit has 52 million daily active users. मैं उतना डीपली आपको एक्सप्लेन करके मतलब प्रूफ चेक करके कितना यूजर डेली है वो नहीं दिखा रहा हूं, मैं बस आपको एक, एक मतलब एक अंदाजा देने की कोशिश कर रहा हूं। तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं रेडिट का डेली यूजर 55 मिलियन, मतलब अराउंड 50 मिलियन के आसपास है डेली का यूजर मेरे भाई, डेली का, तो महीने का सोचो तो रेडिट बहुत बड़ा वेबसाइट है, लेकिन इसके ऊपर ना आप आते ही पोस्ट नहीं कर पाओगे। अब आज अकाउंट बनाओगे उसके बाद यहाँ पे देखिए मेरे पास आठ कर्मा है, तो यहाँ पे मेरे ख्याल से मुझे उतना याद नहीं आ रहा है, यहाँ पर लगभग चार कर्मा आपको होना चाहिए। आज अकाउंट बनाओगे दो तीन दिन के अंदर अंदर अकाउंट पुराना अगर होते हैं और आप लोग ना लोगों को ऐसे वोट करते हो, आप वोट, इसे कहते हैं आप वोट या डाउन वोट, ठीक है, ये होता है आपका डाउन वोट। तो कुछ इस तरीके से अगर आप लोगों को वोट करते हैं तो उसके बाद रेडिट के अंदर ना आपको कर्मा मिलते हैं। आप लोगों के पोस्ट में कमेंट भी कर सकते हैं, उससे आपको कर्मा मिल जाएंगे। ये यहाँ पर बहुत सारा चीजों से कर्मा मिलते हैं। तो ये कर्मा जैसे आपको चार पांच हो जाएंगे उसके बाद ना आप यहाँ पे पोस्ट डाल सकते हो। देखिए यहाँ पर क्रिएट पोस्ट का एक ऑप्शन दिखने के लिए मिल जाएंगे, इसके ऊपर जैसे क्लिक करोगे वही एज it is यहाँ पे सीन है। लेकिन रेडिट एक ऐसा चीज है जिसके ऊपर अगर आप डेली में अपने पोस्ट को कुछ हिस्से को यहाँ पे डालते हो, एज ए क्वेश्चन डालते हो, मतलब मानो हमने पोस्ट बनाया था बेस्ट फोटो एडिटर कौन सा है, तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन बनाना है which is the best photo editor in 2023, which is the best photo editor application for Android, ऐसे क्वेश्चन बनाना है, नीचे कुछ लिखना है, उसके बाद आपके उस रिलेटेड पोस्ट का ही लिंक देना है। अगर आप अलग कोई पोस्ट डालोगे, अलग कोई पोस्ट का लिंक डालोगे तो रेडिट ना बहुत स्ट्रिक्ट है, आपके अकाउंट बैन भी करेंगे। तो जो करोगे सच्ची चीज करना, सही से करना, आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे बहुत कमाल के बैकलिंक बनेंगे। चलिए ये सारे बात तो हो गए, लेकिन सबसे कमाल की बात अभी तक मैंने आपको नहीं बताया, वो क्या है वो मैं आपको अब बता देता हूं। वो ये है मेरे भाई, जितने भी पोस्ट आप लोग करोगे एक एक वेबसाइट के ऊपर दिन में दो पोस्ट, ज्यादा से ज्यादा दो पोस्ट, उससे ज्यादा मत करना। अगर करोगे तो स्पैमिंग के अंदर आओगे, आपके पोस्ट रैंक भी नहीं करेंगे और आपके अकाउंट भी गवा बैठोगे। तो ये चीज ध्यान में रखना, अकाउंट को बचा के रखना। जितना पुराना अकाउंट होगा उसका आपके अकाउंट के अथॉरिटी बढ़ेंगे और दो तीन महीने बाद जाकर अगर आप पोस्ट लिखते हो उस टाइम पे ना आपके पोस्ट के ऊपर ज्यादा व्यूज भी आएंगे। तो ये सारी चीज आपको ध्यान में रखना है।
आप लोग ये सारी चीज फॉलो करोगे तो आपको बेनिफिट बहुत ज्यादा मिलने वाले हैं। और अगर आपको नहीं पता है मेरे भाई, अगर आपको नहीं पता है blogger website के अंदर पोस्ट कैसे लिखा जाता है, सही तरीके से पोस्ट कैसे लिखोगे, कैसे लिखने से रैंक होगा, तो आई बटन पे एक वीडियो आ रहा होगा मेरे भाई, वहां पे क्लिक करके आप लोग चेक कर लो। PC Grabber ऐसा चैनल है जिसके ऊपर कुछ ऐसे वीडियोस आपको दिखने के लिए मिलेंगे जो अलग चैनल पे नहीं मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम अपने आठ साल के यूट्यूब और ब्लॉगिंग जर्नी पर जितने भी एक्सपीरियंस किया वो शुरू से लेकर लास्ट तक एज इट इज बताने की कोशिश करते हैं। मेक श्योर गाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, कमेंट करके हमें बताना आपको किस टॉपिक को लेकर कोई भी सवाल है, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरीज है, हम उस टॉपिक को जरूर कवर करने की कोशिश करेंगे। और ये चीज हमेशा याद रखना, PC Grabber टीम कभी भी आपसे आपके personal information like OTP, mail address, bank details, mobile number, password कुछ नहीं मांगते हैं। तो ऐसे चीज कभी भी हमारे कमेंट बॉक्स पे या फिर हमारे ईमेल पे मत डाला करिए।